हेलो एप्रिवान कैसे हूँ आप सब तो गाईज आईपियल 2023 की निलामी अब हम सभी लोगों को 23 तारीक को देखने को मिलने वाली है और आईपियल की निलामी से पहले ही सभी आईपियल टीमों अल्रेडी डिसाइड करने में लग चुकी है कि कौन-कौन से प्लेयर्स को टार नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाईए जिससे हमारी वीडियो की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो गाईज बिना किसी देरी के शुरू करते हैं अब आईपियल 2023 की निलामी में सबसे महेंगे प्लेयर्स की अगर बात की जाए यानिकी उन प्लेयर्स की ज आईपियल की निलामी में सबसे महेंगे प्लेयर्स मैंसे एक नजर आने वाले हैं इनके बाद इस लिस्ट में नाम निकलकर आता है कैमरन ग्रीन का वैसे तो कैमरन ग्रीन का जो टी-20 करियर है वो इतना जादा बड़ा नहीं है कि इनके पीछे इतना बस क्रेट होना से आप लोग एक्सपैट कर सकते हैं कि 10 करोल से उपर की बिडिंग आपको कैमरन ग्रीन के उपर देखने को मिलेगी इनके बाद इस लिस्ट में नाम निकलकर आता है बैन स्टोक्स का स्टोक्स वैसे तो ओडिया एक क्रिकेट से रिटायर हो चुके हैं जिसका मतलब है इनक संराइजर सेदराबाद पंजाब किंग्स जैसी टीम है और जैसे ही यह हमें आक्शन में जाते वे नजर आएंगे बहुत सारी IPL टीमों के बीच में बिडिंग वार क्रेट करते वे नजर आएंगे और आसानी से इनके उपर 12 करोड से उपर की बिडिंग आपको देखने को मिलने वाली है इनके बाद इस लिस्ट में नाम निकल कर आता है मयंक अगरवाल का वैसे तो मयंक अगरवाल को पंजाब किंग्स की टीम ने अपनी कैप्टनसी से हटा कर रिलीस कर दिया था लेकिन अभी अभी पंजाब की टीम ने स्टेटमेंट दिया है कि ये इनको वाप का इश्यू नहीं है और अगर प्रॉपर बैट्समेन के हिसाब से बात की जाए तो वन अप दा बेस्ट आईपियल के ओपनर है तो ऐसे में बहुत सारी आईपियल टीम है मैं का गरवाल के उपर भी बिटिंग करेंगी तो आसानी से 8-10 करोड रुपे की बिटिंग इनके उप परफॉर्मेंस के कारण अपनी टीम से रिलीस कर दिया और के इन विलियमसन इस पार आईपियल की निलामी में आने वाले हैं ऐसे में के बास या तो करेंटली कैप्टन नहीं है या तो उनके कैप्टन जल्दी ही रिटायर होंगे यानि कि चैने सुपर किंग्स ऐसे टीम है आप लोगों को केन विलियमसन के पीछे जाते वे नजर आएंगी और आसानी से 6 करोड रुपे के आसपास की मिडिंग इनके उपर भी होने वाली है इनके बाद इस लिस्ट में नाम निकल कर आता है श्री लंका के दाशिन शेनाका का शेनाका पिसले साल IPL में अंसोर चले वे थे और IPL में काफी ज़्यादा अनफॉर्चुनेट रहे हैं लेकिन इसके बावजूद ही अपने साथ कैप्टन सी का भी इस बार ओफर लेकर आ रहे हैं और इसके साथ ही ये एक बहुत अच्छे फिनिशर भी है हमने ऑस्ट्रेलिया के अगेंस इनकी वो इनिंग देख लोगों के हिसाब से इस बार IPL की निलामी में सबसे ज्यादा मेहन का कौन सा प्लेयर विकेगा तो मैं मिलता हूं आप लोगों से पनी इगली वीडियो में तब तक के लिए बाव आई